नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे कॉलरिज का कल्पना सिद्धांत। ये प्रश्न इस तरह से पूछा जा सकता है कि कॉलरिज का कल्पना सिद्धांत और ललित कल्पना सिद्धांत क्या है, या इससे संबंधित विचार प्रस्तुत कीजिए या इसका विवेचन करिए, या कॉलरिज का कल्पना सिद्धांत किन मान्यताओं पर आधारित है। तो ये आज हम विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं परिचय की। कॉलरिज की अगर बात करें तो इनका जन्म हुआ था सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। इनकी शिक्षा दीक्षा क्राइस्टस चिकित्सालय तथा कैम्ब्रिज में हुई थी। अंग्रेजी में स्वच्छंदतावादी विचारकों में कॉलरिज का स्थान सर्वोच्च है। स्वच्छंदतावादी विचारक हैं, ये आपको यहाँ ध्यान में रखना है। इसके साथ साथ देखें तो आर्थर साइमंस नामक विद्वान ने कॉलरिज की प्रसिद्ध रचना बायोग्राफिया लिटरेरिया को सर्वश्रेष्ठ आलोचना ग्रंथ स्वीकार किया है या माना है। ये रचना किसकी है? कॉलरिज की है, बायोग्राफिया लिटरेरिया। कॉलरिज वर्ड्स, कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ न केवल मित्र थे, या हम यूं लिख सकते हैं कॉलरिज वर्ड्सवर्थ के न केवल मित्र थे बल्कि सह लेखक भी थे। यहाँ और डाल लें तो आप इसमें दुविधा में नहीं पड़ेंगे। कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ ये दोनों अच्छे दोस्त थे, मित्र थे, लेकिन इसके साथ साथ वो उनकी एक और खासियत थी कि वो सह लेखक थे, एक साथ लिखते थे। उन्हीं के सहयोग से कॉलरिज ने किसके, वर्ड्सवर्थ के सहयोग से सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में लिरिकल बैलेड्स नामक काव्य संग्रह की भी रचना की। यानी लिरिकल बैलेड्स एक ऐसा ऐसी रचना है जो दोनों ने आपसी सहयोग से इसकी रचना की है। किसने? कॉलरिज ने और वर्ड्सवर्थ ने। इनकी मूल अवधारणा ये है कि काव्य और तत्व चिंतन एक दूसरे के साथ गहरे जुड़े हुए हैं। तो यहीं से इनके जो मूल जो बिंदु है या मूल आधार है वो यहीं से है कि काव्य और तत्व चिंतन एक दूसरे के साथ गहरे जुड़े हुए हैं। अब अगर बात करें कल्पना की परिभाषा, कल्पना की क्या परिभाषा है और कॉलरिज इसके बारे में क्या कहते हैं वहाँ वो देखते हैं। देखिए, कॉलरिज की अगर बात करें तो उन्होंने कल्पना संबंधी विचारों को वो विशेष महत्व दिया है या विशेष महत्व कल्पना संबंधी विचार रखते हैं। उन्होंने काव्य सृजन के प्रसंग में कल्पना को सर्वोपरि महत्व दिया है। यानी जब काव्य की रचना की जाती है तो कल्पना वहाँ विशेष भूमिका निभाती है। वो मानते हैं कि कल्पना एक ऐसी ऐसी शक्ति है जिसकी सहायता से सत्य के किसी आधार के न होने पर भी नए प्रतिरूपों का निर्माण किया जा सकता है। देखिए, इस पंक्ति में ही पूरे उत्तर का, पूरे इस उत्तर को आप ढूंढ सकते हो या इस प्रश्न का उत्तर आप दे सकते हो कि सत्य का कोई विशेष आधार ना भी हो तो भी हम कल्पना से नए प्रतिरूपों का निर्माण कर सकते हैं।
कॉलरिज के अनुसार पूर्व अनुभूतियों की पुनर्योजना से अपूर्व की शक्ति को कल्पना कहते हैं। यानी हमने जो पहले की अनुभूतियाँ हमारे पास थी, उनसे जो अपूर्व शक्ति हमें मिली है, उसे हम क्या कहेंगे? कल्पना कहेंगे। वर्तमान का अवगहन करने वाली स्मृति तथा अनागत का वहन करने वाली क्या है? कल्पना है। यानी वर्तमान को जो दिखा रही है, जो हमने देखा है, वो हमारी याद है, स्मृति है। जिसको हमने वर्तमान में देखा, अनुभव किया, वो हमारी याद है। लेकिन जो नहीं है, उसको भी अगर कुछ दिखाने का काम करता है या उसे वहन करने का काम करता है, वो क्या है? कल्पना है। मनुष्य और पशु में यही सबसे बड़ा अंतर ये मानते हैं और वास्तविकता भी है कि मनुष्य तो कल्पना से मन चाही सृष्टि कर सकता है, लेकिन पशु ऐसा नहीं कर सकता। ये मानते हैं कि साहित्य निर्माण के प्रसंग में कल्पना का सहारा लिया जाता है और उसके सहयोग से रंग बिरंगे काव्य चित्रों का निर्माण हो जाता है। ये इनकी परिभाषा है, इनके विचार हैं, तो इनको आप इन्वर्टेड कोमा में ज़रूर डालेंगे। कल्पना में मन की सक्रियता सक्रियता पर बल देते हैं। वे कहते हैं कि दर्शनानुभूति के लिए मन का सक्रिय होना आवश्यक है। अगर हमें वास्तविक जो दर्शनों को अनुभव करना है तो मन अगर सक्रिय होगा तो ही वो कल्पना कर सकता है। तो कल्पना करने के लिए मन अगर एक्टिव है, सक्रिय है, तभी कल्पना की जा सकती है। और अगर हमें अच्छे काव्य की रचना करनी है तो कल्पना की आवश्यकता है और कल्पना के लिए मन की सक्रियता की आवश्यकता है। इनके कल्पना संबंधी विचारों पर अगर हम बात करें तो वर्ड्सवर्थ ने अपनी कविता कॉलरिज को पढ़कर सुनाई। एक बार ऐसा हुआ कि वर्ड्सवर्थ ने कोई कविता लिखी, वो उन्होंने कॉलरिज को पढ़कर सुनाई, क्योंकि मैंने आपको बताया कि दोनों मित्र थे। जिसे सुनते ही कॉलरिज की भावना शक्ति और बुद्धि दोनों ही जागृत हो गई, यानी चेतनावस्था में आ गई, यानी उसके भाव और उनकी जो बुद्धि है दोनों एक्टिव हो गई। उसे केवल सौंदर्य का ही प्रत्यक्षीकरण नहीं हुआ, बल्कि सत्य का भी प्रत्यक्षीकरण हुआ। देखिए, भावना या जो भाव है वो क्या है? सौंदर्य को ढूँढने वाले, समझने वाले। जबकि तो जो बुद्धि है वो किसको ढूंढती है? सच्चाई को ढूंढती है। कॉलरिज को लगा कि भावों और बिंबों को मनमाने ढंग से अगर एकत्रित या इकट्ठा करने से ऐसा ऐसा नहीं हो सकता कि सबको एक साथ हमने इकट्ठा कर दिया, केवल इससे ऐसी जागृति नहीं आ सकती। ये तो तभी हो सकता है या तभी संभव है जब उन दोनों का समन्वय हो, जब उन दोनों का किसका भाव तत्व और जो बुद्धि तत्व है दोनों का अगर एक जैसा समन्वय होगा तो ही जागृति या चेतना आएगी। उसमें हृदय स्पर्शी और सुबोधता के गुण हो, यानी वो हृदय को भी स्पर्श करे और वो सुबोध भी हो।
कॉलरिज का विचार है कि जिस व्यक्ति ने ये अलौकिक विचार पैदा किया, वही कल्पना कही जा सकती है। ये बुद्धि और हृदय, बहिर्जगत और अंतर्जगत, परिचित और नवीन, अंतर्वेग और संयम, अवधारणा और भाव, प्रत्यक्ष और बिंब आदि का समन्वय करती है। कौन समन्वय करती है? ये क्या कहते हैं? कल्पना। यानी कल्पना ही के द्वारा ही व्यक्ति ने ये अलौकिक विचार पैदा किया और वो अलौकिक विचार कैसे पैदा हुआ? कल्पना के द्वारा ही। कल्पना ही है जो बाहरी संसार में और भीतरी मन में, बाह्य जगत यानी जो बाहर हम देख सकते हैं, अंतर जगत यानी जो हम भीतर के हमारे विचारों का संसार है, उन दोनों में तालमेल बिठाती है, जिसको हम जानते हैं और जो हमारे लिए नया है, उन दोनों में तालमेल बिठाती है। अंतर्वेग और संयम, वेगों का तेजी से उत्पन्न होना और उनमें संयम बनाए रखना, ये दोनों विचारधाराएँ, अवधारणा और भाव, जो हमारे मन में अवधारणाएँ हैं और जो हमारी भावनाएँ हैं, उन दोनों में तालमेल, प्रत्यक्ष जो हमारे सामने है और बिंब जो हमारी कल्पना है, दोनों का समन्वय ही करती है। और कौन करती है? कल्पना। इन्होंने कल्पना की दो विशेषताएँ बताई है। कौन कौन सी? एक तो ये कहते हैं समन्वयकारी रचनात्मक शक्ति और दूसरी सौंदर्य निर्माण शक्ति। तो जो समन्वयकारी रचनात्मक शक्ति है, ये उसमें समन्वय उत्पन्न करती है, जो हमने यहाँ पर चर्चा की है, इन सब में समन्वय का काम करती है। दूसरी सौंदर्य निर्माण शक्ति या ब्यूटी मेकिंग पावर भी इसको कह सकते हैं। ये जो समन्वयकारी रचनात्मक शक्ति है, ये यूनिफाइंग क्रिएटिव फैकल्टी भी हम इसको कह सकते हैं। तो ये दोनों ही शक्तियाँ कल्पना से जुड़ी हुई हैं, जो काव्य को या कवि को एक विशेष आ, कह सकते हैं कि एक विशेष लेखन का तरीका प्रदान करती है। ये मानते हैं कि कल्पना वह मानसिक शक्ति है जिसके द्वारा विभिन्न तत्वों का एकीकरण होता है। वह एक समन्वयकारी शक्ति है और किसी विषय के विभिन्न पक्षों को एक संश्लिष्ट अनुवृत्ति के रूप में ढालती है, जिससे वे पक्ष घुल मिलकर एकाकार हो जाते हैं। हम यहाँ इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं। इसके बाद ब्रह्म और प्रकृति का विवेचन भी इन्होंने किया है। ये मानते हैं क्योंकि देखिए दोनों ही विचार क्या है, दर्शन के विचार है। ब्रह्म की बात अगर हम करें तो दर्शन की बात आती है, प्रकृति की अगर बात हम करें तो ये तत्व तत्व है, सृष्टि है हमारी। तो कॉलरिज ने दर्शन और तत्व चिंतन को आधार बनाकर काव्य सिद्धांतों की कल्पना की है। उनका क्या विचार था कि संसार के सभी पदार्थ अथवा वस्तुएँ ब्रह्म के विषय या विचार हैं। ये संसार उसी की प्रतिमूर्ति है। किसकी? ब्रह्म की। इन्होंने ऐसा माना है। दर्श, दार्शनिक विचार हैं ये इनके, दर्शन से जुड़े हुए विचार हैं कि ये संसार या सभी पदार्थ या वस्तुएँ क्या है, ये ब्रह्म के विषय हैं। क्यों? क्योंकि ये संसार उसी की प्रतिमूर्ति है। संसार की रचना किसने की? ब्रह्म ने की, या इस तरह की हम मान सकते हैं। तो जो ब्रह्म है, ये कल्पना बाह्य प्रकृति को ब्रह्म के सामने रखती है।
जो ब्रह्म कल्पना है वो बाह्य प्रकृति को ब्रह्म के सामने रखती है और हम ये मानते हैं कि ये संसार उसी ब्रह्म की कला है। जो हमारे सामने संसार है ये ब्रह्म या ईश्वर का बनाया हुआ है। मानव चेतना विश्व चेतना के अनुसार है और जो संसार की चेतना है वो किसके अनुसार है? ब्रह्मा की चेतना के अनुसार है। तो वे मानते हैं कि यदि ये संसार ब्रह्म का आत्मज्ञान है तो मानव का संसार मानव का आत्मज्ञान है। ये पूरी जो पूरी जो सृष्टि है, ये ब्रह्मांड है, ये संसार है, ये किसका, किसके, किसका आत्मज्ञान है? आत्मज्ञान यानी किसकी कल्पना है, किसने ऐसा सोचा? वो ब्रह्मा ने सोचा। और जो हमने मानव का संसार बसा लिया है ये मानव का आत्मज्ञान है। इस आत्मज्ञान ज्ञान का मूल कारण क्या है? कल्पना है। ब्रह्म ने जैसे कल्पना की वैसा संसार बसाया, और मानव ने जैसी कल्पना की वैसा संसार उसने बसाया। इस प्रकार कल्पना को कॉलरिज ने प्रथम कल्पना कहा है, यानी प्राइमरी इमेजिनेशन। ये कल्पना प्रत्यक्षीकरण के सिवाय और कुछ भी नहीं है। देखिए, प्राइमरी एजुकेशन जो है या प्राथमिक कल्पना है, ये प्रत्येक मानव के पास है। हर मानव के जीवन में प्राथमिक कल्पना है, वो अपना जीवन अपनी इमेजिनेशन या अपनी कल्पना के अनुसार जीता है। तो यहाँ पर इन्होंने माना, यही माना है कि जो ब्रह्म का संसार है वो ब्रह्म की कल्पना है, जो मानव का संसार है वो मानव की कल्पना है। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो कॉलरिज ने अपने कल्पना संबंधी अवधारणा के पीछे ब्रह्म और जगत का तात्विक विवेचन भी किया है। इस संबंध में वो क्या कहते हैं कि प्रकृति में आदर्श और प्रतीकात्मक अर्थ विद्यमान है, आदर्श भी है और प्रतीकात्मकता भी है। कल्पना के द्वारा हम उन्हें देख सकते हैं। इस संबंध में वे ये भी कहते हैं कि जो जड़ पदार्थ है उसको देखकर कवि के मन में अनेक भाव पैदा होते हैं। बिल्कुल वैसे ही जैसे जड़ पदार्थ में हम हमारे आसपास की चीज़ें ले सकते हैं, जैसे कवियों ने मेज, कुर्सी, इस तरह के अपने काव्य में स्थान दिए हैं, या फिर उदाहरण के रूप में जैसे यहाँ पर इन्होंने दे रखा है चाँद है, सूर्य है, कमल है, तालाब है, इन सबको देखकर कवि के मन में अनेक कल्पनाएँ उत्पन्न होती है। इस प्रकार जब जड़ चेतन का प्रभाव पड़ता है तो काव्य की रचना होती है। चेतन क्या है? कवि की कल्पना। और जड़ क्या है? जो वस्तुएँ हैं। जब उन जड़ वस्तुओं को देखकर एक नई चेतनता आती है, नई कल्पना आती है, तो क्या हो, कि किसकी सृष्टि होती है? काव्य की सृष्टि होती है। तो इन्होंने ब्रह्म और प्रकृति के बारे में अपने विचार यहाँ पर दिए हैं। उसके बाद बात करें कल्पना के प्रकार। देखिए, इन्होंने मुख्य रूप से दो प्रकार की कल्पना मानी है। एक तो है मुख्य कल्पना और दूसरी है गौण कल्पना। गौण कल्पना को हम निम्न कल्पना नहीं कहेंगे, ये सेकेंडरी इमेजिनेशन में आती है। मुख्य कल्पना प्राइमरी इमेजिनेशन में। फर्क क्या है कि प्राइमरी इमेजिनेशन हर किसी के पास है, मुख्य कल्पना हर किसी के पास है, लेकिन गौण या सेकेंडरी इमेजिनेशन प्रत्येक व्यक्ति के पास नहीं हो सकती।
देखिए, प्राइमरी एजुकेशन या मुख्य कल्पना की बात करें तो मानव ज्ञान की सजीव ताकत है। यानी ये जो कल्पना है ये क्या है, मानव ज्ञान की सजीव ताकत है और समूचे मानव प्रत्यक्षीकरण का मुख्य साधन भी यही है। यही कल्पना विषय और विषयी को अलग-अलग मानकर चलती है। हम इंद्रियों के द्वारा जो कुछ जानते हैं, कल्पना ही उसमें व्यवस्था उत्पन्न करती है और हमारे अव्यवस्थित ज्ञान को व्यवस्था प्रदान करती है। ये वो है जो हर व्यक्ति के पास है। संसार का प्रत्येक मानव इस शक्ति से अभिहित है या ये शक्ति उसके पास है, जो हमें ईश्वरीय देन कह सकते हो या हमारे मस्तिष्क की देन हम इसे मान सकते हैं। दूसरी क्या है, गौण कल्पना, जिसे सेकेंडरी इमेजिनेशन इन्होंने कहा है। ये इसे हम विशिष्ट कल्पना भी कह सकते हैं। ये केवल कवियों और कलाकारों में ही पाई जाती है, आम लोगों में नहीं। विशिष्ट कल्पना प्राथमिक कल्पना की प्रतिध्वनि है। इसी के द्वारा कवि बाह्य संसार की कल्पना करता है और पुनः सृजन करता है। यानी जो बाहरी संसार है, कवि चाहे वो प्रकृति से जुड़ा है, मानव से जुड़ा है, किसी वर्ग विशेष से जुड़ा है काव्य, तो वहाँ पर वो सबसे पहले क्या करता है, जो बाह्य संसार है उसमें वो वैसी कल्पना करता है और फिर उस पर अपने पुनः सृजन का मतलब है अपनी अपनी लेखनी चलाता है या काव्य की रचना करता है। इसी की सहायता से कलाकार या कवि बाहरी जगत को पूर्णता प्रदान करता है। तो ये कल्पना के इन्होंने दो प्रकार स्वीकार किए हैं। दूसरा ये कहते हैं कि कल्पना के द्वारा प्रकृति का पुनः सृजन भी किया जा सकता है। क्या कहते हैं कि कवि या कलाकार मात्र प्रकृति की नकल नहीं करता, ऐसा करना व्यर्थ है, ऐसा करने में कवि की हार है। देखिए, नकल करने का मतलब है कि जैसा देखा उसी के अनुसार काव्य का सृजन कर दिया, यानी उसकी नकल करके कुछ लिख दिया। लेकिन ये कहते हैं कि कवि अगर ऐसा करता है तो वो उसकी हार है। कलाकार अपनी भावना के अनुसार प्रकृति का दोबारा से सृजन करता है। एक पेड़ देखने में बहुत सुंदर है, लेकिन जो कवि है वो उसमें उस सुंदरता को बढ़ा चढ़ाकर अपनी कल्पना के द्वारा उसका एक अलग ही चित्र हमारे सामने प्रस्तुत करता है। इस पुनः सृजन में से उसकी आत्मा आनंदित होती है। पुनः सृजन का मतलब क्या है कि कवि अपनी चेतना में आए हुए तत्वों को अपनी भावना के अनुसार सुनियोजित करता है। ऐसा करके वह हमारे सामने प्रकृति का सुंदर और आकर्षक रूप प्रस्तुत करता है। मान लीजिए किसी नदी, झील, तालाब, पेड़ पौधे को कवि ने देखा तो वो सिंपल तरीके से या साधारण रूप से जैसा देखा, एक तालाब है, बहुत बड़ा है, बहुत सुंदर है, नीला पानी है, इस तरह से नहीं, वो तो सब दिख रहा है उसकी नज़रों से, लेकिन वो उसमें अपनी कल्पना को डालकर उस तालाब को, उस पेड़ को, उस फूल को, तितलियों को, इन सबको एक नया रूप दे देता है, एक नई काव्य की रचना करता है जो पढ़कर आनंद देती है।
इनका मानना है कि कल्पना वो मानसिक शक्ति है जिसके द्वारा विभिन्न तत्वों का एकीकरण और समन्वय, यानी उनको एक साथ लेकर लाकर उसका तालमेल बिठाया जाता है और विभिन्न पक्षों का संतुलन होता है। तो इन्होंने ये इनके विचार हैं, इसलिए आप इनके इन्वर्टेड कोमा में ज़रूर डालिएगा। तो ये क्या कहते हैं कि कल्पना मानसिक शक्ति है, इसके द्वारा क्या होता है, विभिन्न तत्वों का एकीकरण और समन्वय होता है और विभिन्न पक्षों का संतुलन, जिससे किसकी रचना होती है, नए काव्य की रचना होती है। उसके बाद ये प्रकृति के अंधाकरण, अंधानुकरण का विरोध करते हैं। प्रकृति का अंधानुकरण कैसे? जैसे कलाकार की, कलाकार की जिसमें अपनी कोई भूमिका या योगदान नहीं होता, प्रकृति को जैसा देखा वैसा ही चित्रण कर दिया, ये प्रकृति का अंधानुकरण है, यानी वो चोरी है, एक तरह से चोरी करना उन्होंने इसको कहा है। कॉलरिज ने प्रकृति के अंधानुकरण का सर्वथा विरोध किया है। इसमें कलाकार की अपनी कोई भूमिका या योगदान नहीं होता, अनुकरण तो मात्र प्रकृति की चोरी है। कवि या कलाकार का काम क्या है? दोबारा से उसकी सुंदरता की रचना करना, पुनः सृजन करना, और इस कार्य में कल्पना ही उसका सहयोग कर सकती है। कवि जो कुछ अपने दिमाग में, मस्तिष्क में सोचता है, पदार्थों का पदार्थों का साक्षात्कार करता है, यानी उसको देखता है। कल्पना के बिना वे सब पदार्थ निर्जीव हैं, जड़ हैं, निष्क्रिय वस्तुएँ हैं। वे वस्तुएँ मात्र जड़ बनकर ही रह जाती है, कल्पना ही है उनको नया जीवन देती है। अतः कल्पना का कार्य अनुकरण करना न होकर पुनः सृजन या पुनः निर्माण होता है। इसीलिए अंधानुकरण यानी नकल करने का विरोध करते हैं। हमें नकल नहीं करनी चाहिए। अगर कोई वास्तविक कवि है तो उस कवि को उन, उस, उन वस्तुओं का, उनका पुनः सृजन करना चाहिए। इसके बाद कल्पना तथा ललित कल्पना पे इन्होंने विशेष चिंतन प्रस्तुत किया है। दोनों के बारे में बताया है कि कौन सा श्रेष्ठ है। कल्पना के लिए ये इमेजिनेशन शब्द का प्रयोग किए इन्होंने किया है। और ललित, देखिए यहाँ पर आप ध्यान दें कि कल्पना के लिए इमेजिनेशन शब्द का प्रयोग होता है और ललित कल्पना के लिए फैंसी का। ये कब हो रहा है? ये हमेशा से ही होता चला जा रहा है कॉलरिज से पूर्व। दोनों को एक ही माना जाता था, लेकिन कॉलरिज ने दोनों को अलग-अलग माना है। ये मानते हैं कि ललित कल्पना की क्रीड़ा का क्षेत्र अचल है और ये निर्दिष्ट पदार्थ होते हैं, तो वो ललित कल्पना को अधिक महत्व इन्होंने नहीं दिया। दोनों में अंतर का अध्ययन करने से ललित कल्पना संबंधी जो कॉलरिज के विचार हैं वो हमारे सामने आते हैं। वो कौन-कौन से विचार हैं? ये मानते हैं कि जिस प्रकार प्रतिभा प्रज्ञा से ऊंची है, प्रतिभा क्या है? जो जीनियस है वो प्रतिभा है, और प्रज्ञा क्या है? टैलेंट है। तो ये मानते हैं कि जो प्रतिभा है वो टैलेंट से यानी प्रज्ञा से ऊंची है, उसी प्रकार कल्पना ललित कल्पना से श्रेष्ठ है, यानी कल्पना प्रधान है ललित कल्पना से।
कल्पना को ललित कल्पना की आवश्यकता पड़ती है। जब हम कल्पना करते हैं तो कल्पना के साथ ललित करना, ललित कल्पना की आवश्यकता तो पड़ती है, फिर भी ये दोनों अलग अलग शक्तियाँ हैं। इसके साथ ये मानते हैं कि कल्पना विभिन्न पदार्थों में एकीकरण और समंजन करती है, लेकिन ललित कल्पना केवल संयोजन करती है, उनको एकत्रित करती है, वहाँ पर समन्वय जैसा भाव नहीं आता। कल्पना का संबंध आत्मा और मन से होता है, लेकिन ये मानते हैं कि ललित कल्पना का संबंध केवल मस्तिष्क से होता है, बुद्धि से होता है। ललित कल्पना निरंकुश और स्वच्छंद होती है, उस पर विवेक का नियंत्रण नहीं होता। ये मानते हैं कि जो ललित कल्पना है उस पर विवेक विवेक का नियंत्रण नहीं होता, तो कोई भी गंभीर प्रयोजन भी इसका नहीं होता। यानी प्रयोजन क्या होता है? उद्देश्य। कल्पना का प्रयोजन गंभीर होता है, लेकिन ललित कल्पना का प्रयोजन या उद्देश्य गंभीर नहीं होता। कल्पना यदि आत्मिक प्रक्रिया है तो ललित कल्पना यांत्रिक प्रक्रिया है। इसका संबंध किसका, किससे जुड़ा हुआ है? आत्मा से जुड़ा हुआ है। ललित कल्पना तो केवल वस्तुओं और पदार्थों को स्मरण करने की रीति है, स्मरण यानी याद करने का एक तरीका है। इसीलिए कॉलरिज ने मानसिक शक्ति के आधार पर या मानसिक शक्ति के इन्होंने तीन आधार बताए हैं। देखिए, इसके साथ ये ये भी मानते हैं कि जो ललित कल्पना है वो मात्र वस्तुओं का समूह उत्पन्न करती है। जैसे यहाँ पर बात आई थी कि ये यांत्रिक प्रक्रिया है। यांत्रिक प्रक्रिया का मतलब क्या है? या फिर वस्तुओं और पदार्थों को स्मरण करने की नीति या रीति यानी तरीका है। कैसे? जैसे अलग-अलग वस्तुओं को इकट्ठा कर लेती है, उसमें ऐसा करने में ना तो कोई क्रम है, ना कोई व्यवस्था है, ना कोई अनुपात होता है। ऐसा किसका मानना है? कॉलरिज का मानना है। इन्होंने मानसिक शक्ति के तीन प्रकार बताए हैं। मानसिक शक्ति के तीन प्रकार कौन-कौन से हैं? एक इन्होंने ललित कल्पना माना है, दूसरा प्राथमिक कल्पना और तीसरी क्या है? विशिष्ट कल्पना। इसके साथ-साथ आप यहाँ ये भी ध्यान दें कि ये मानते हैं कि जो स्पेंसर है, जो कवि स्पेंसर है, पाश्चात्य कवि, उनके काव्य में ललित कल्पना है, लेकिन जो मिल्टन और शेक्सपियर हैं उनके काव्य में कल्पना है। तो स्पेंसर के काव्य को ललित कल्पना से युक्त मानते हैं, जबकि मिल्टन और शेक्सपियर का जो काव्य है वो कल्पना पर आधारित है। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि उन्होंने मिल्टन और शेक्सपियर के काव्य को श्रेष्ठ माना है। तो यहाँ हम बात क्या कर रहे हैं कि मानसिक शक्ति के इन्होंने तीन प्रकार बताए हैं। एक ललित कल्पना। ललित कल्पना स्मृति का एक प्रकार है, ये आप ध्यान दें। यहाँ पर ये क्या है? ललित कल्पना, ये स्मृति हमारी जो याद है उसका एक प्रकार है। प्राथमिक कल्पना सब में पाई जाती है। मानव का ये गुण है कि प्राथमिक कल्पना सब में पाई जाने वाली एक शक्ति है।
शक्ति है। विशिष्ट कल्पना किसमें होती है? विशिष्ट कल्पना विशेष व्यक्तियों में होती है और किसमें? खासकर जो कवि होते हैं, कवियों में। कवियों में विशिष्ट कल्पना मिलती है। ये एक सृजनात्मक शक्ति है और इसी, यही जो कल्पना है, इसी कल्पना को सर्वश्रेष्ठ माना है और मानव को, जो कि मानव को किससे जोड़ती है? प्रकृति से जोड़ती है। तो इन्होंने अलग अलग प्रकार के विवेचन किए हैं। तीन शक्ति के रूप में इन्होंने कल्पना के कल्पना का विभाजन किया है। ललित कल्पना जो स्मृति पर आधारित या याद पर आधारित माना है। प्राथमिक कल्पना, ये शक्ति हर मानव के पास है, हर मनुष्य के पास है। विशिष्ट कल्पना क्या है? जो कवियों के पास होती है, एक विशेष शक्ति कह सकते हैं इसे, एक विशेष कला कह सकते हैं। ये मानव को किससे जोड़ती है? प्रकृति से जोड़ती है, जिसको आधार बनाकर मानव काव्य रचना करता है और काव्य रचना के रूप में वो हमारे सामने उपस्थित होती है। तो उम्मीद करती हूँ कि कॉलरिज का कल्पना सिद्धांत आपको अच्छे से समझ में आया होगा। देखिए, इसमें हमने प्रश्न किया था कि कॉलरिज का कल्पना व ललित कल्पना सिद्धांत, तो यहाँ पर कल्पना श्रेष्ठ है, ललित कल्पना को इन्होंने महत्व नहीं दिया। ललित कल्पना कल्पना की एक शक्ति के रूप में, उसके सहयोग के रूप में कार्य कर सकती है, लेकिन विशिष्ट नहीं है, खास नहीं है। खास या विशिष्ट क्या है? विशिष्ट कल्पना है, या इनका जो ललित कल्पना के बजाय जो कल्पना है उसको ज़्यादा महत्व इन्होंने दिया है। तो उम्मीद करती हूँ प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें।